नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। जदयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष सह पूर्व केंद्रीय मंत्री RCP Singh jdu से इस्तीफा देकर अलग हो चुके हैं, जिसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर वो खासा हमलावर रहते हैं। जदयू के आए दिन पोल खोलते हुए नजर आते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बारे में यहां तक कि आरसीपी सिंह ने यह भी कहा कि सात जन्म में भी वो देश के प्रधानमंत्री नहीं बन सकते। वहीं दूसरी तरफ जदयू भी आरसीपी सिंह पर कई तरह के आरोप लगा रही है। ललन सिंह ने तो यहां तक कह दिया कि आरसीपी सिंह की कोई औकात नहीं है, वो जो भी कुछ है उस उन्हें नीतीश कुमार ने बनाया है, नीतीश कुमार ने उन्हें शरण दी, मौका दिया, जिसका गलत फायदा उन्होंने बीजेपी के एजेंट बनकर उठाया। तो वहीं अब बताएं कि इन सभी आरोप प्रत्यारोप के सिलसिले के बीच आरसीपी सिंह आज हुंकार भरने जा रहे हैं और उनकी एक बड़ी जनसंपर्क यात्रा आज से शुरू होने वाली है, जहां पर वो जनसंपर्क अभियान चलाएंगे, जिसकी शुरुआत bihar के Ara से आरसीपी सिंह करने वाले हैं। आपको बताएं कि ये जनसंपर्क जनसंपर्क अभियान तीन दिनों का होगा। तीन दिवसीय दौरे पर आज से आरसीपी सिंह निकल चुके हैं। दरअसल पूर्व केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह का तीन दिवसीय जनसंपर्क अभियान रविवार से Ara से शुरू होगा। इस दौरान वो पुनपुन, नौबतपुर, विक्रमगंज, नालंदा, कैमूर सहित आधा दर्जन जिलों के लगभग तीन दर्जन से अधिक जगहों पर जनसंपर्क करेंगे। इस दौरान वो मंगलवार को मां मुंडेश्वरी मंदिर में पूजा अर्चना भी करेंगे। आरसीपी सिंह इस दिनों लगातार bihar के विभिन्न जिलों में, विभिन्न प्रखंडों में दौरा कर रहे हैं, लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, लोगों की समस्याओं को सुन रहे हैं। सभाएं उनकी तरफ से आयोजित की जा रही है और उनके समर्थकों और चाहने वालों के द्वारा लगातार आरसीपी सिंह को लेकर bihar का अगला मुख्यमंत्री कैसा हो, आरसीपी सिंह जैसा हो के नारे भी देखने को मिल रहे हैं। और ऐसे में आपको बताएं कि जहां भी वो जाते हैं उनका भव्य स्वागत किया जाता है, लोगों के द्वारा उन्हें बहुत प्यार भी मिलता हुआ नजर आ रहा है। उनके समर्थकों के द्वारा जमकर नारेबाजी की जाती है, स्वागत किया जाता है। और अब इन सब कड़ियों के बीच आज से आरसीपी सिंह के जनसंपर्क अभियान की शुरुआत होने जा रही है, जो कि तीन दिवसीय है और ये शुरुआत Ara से होगी, जो कि नौबतपुर, पुनपुन, विक्रमगंज होकर जाएगी, जहां पर विभिन्न जगहों पर वो लोगों से मुलाकात करेंगे, उनकी समस्याओं को सुनेंगे, अपनी बातों को रखेंगे। उनका कहना है कि वो एक समाज सेवी है, लोगों के हित में वो काम करना चाहते हैं, लोगों की समस्याओं को वो सुनना समझना चाहते हैं और वो समाज के बीच रहना चाहते हैं। ऐसे में उनकी शुरुआत आज से होने जा रही है और ऐसा भी माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ वो लोगों के सामने बातों को रखेंगे, उनके खिलाफ जो है ये जनसंपर्क अभियान की शुरुआत की गई है ताकि जदयू की पोल खोली जा सके। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ जो जितनी बातें हैं वो जनता के सामने रखी जा सके। ये भी कुछ लोग कहते हुए नजर आ रहे हैं कि ये बीजेपी का एजेंडा है कि आरसीपी सिंह जो है वो आज जनसंपर्क अभियान की शुरुआत करने जा रहे हैं। हालांकि देखने वाली बात होगी कि इस जनसंपर्क तीन दिवसीय अभियान में क्या कुछ खास होता है, आरसीपी सिंह की तरफ से कौन से मुद्दे उठाए जाते हैं, किन बातों पर विचार विमर्श किया जाता है, लोगों के सामने वो किन बातों को रखते हैं। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।